Good morning everyone. Today this is your maths notebook. We will solve addition sums. Do you remember हम लोग किस तरीके से एडिशन को सॉल्व करते थे? This is one method. Okay, ये किस तरीके से बच्चा? See, this is one sketch pen. अगर मैम ने इसको ऐसे इस पोजीशन में रखा है, so this is vertical position. ये कौन सी पोजीशन है? वर्टिकल। अगर ऐसे ही हम इसको इस पोजीशन में रखेंगे, this is called horizontal. समझ में आया आपको? मैम एक बार और बता दे, अगर ये स्टैंडिंग पोजीशन में है, है ना, स्टैंडिंग पोजीशन में है, तो this is vertical position. अगर ये स्लीपिंग पोजीशन में है, so this is horizontal position. Okay, one more example, हम जब अल्फाबेट हमने स्टार्ट किया था तो हम लोग स्टैंडिंग लाइन सीखते हैं ना, standing line like this, this is vertical. ये कौन सी लाइन है? वर्टिकल लाइन। और हमने स्लीपिंग लाइन भी तो सीखा है। मैम आपको ऐसे नर्सरी में डॉट लगा के देते थे, आपने ऐसे स्लीपिंग लाइंस भी ड्रॉ करा है। So this line is called horizontal line. ऐसे ही मैथ्स में हमने वर्टिकल सम्स तो हमने सीख लिए है ना, जो स्टैंडिंग पोजीशन में वर्टिकल, तो आज हम हॉरिजॉन्टल पोजीशन वाले सीखेंगे। Okay, horizontal mean sleeping position में। देखो किस तरीके से है ये, ये हॉरिजॉन्टल पोजीशन में, और जो हम ऑलरेडी सीख चुके हैं this is vertical position. Okay, so let's start. This is also very easy, आप इसको और अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। This is very simple, है ना। मैम आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर देंगे तो आप इसको अपने आप सॉल्व करने लगेंगे, है ना। अब आप इसको रीड करो, one two twelve, one six sixteen. Ma'am ने आपको एक चीज तो समझाया है, है ना, कि हर डिजिट का अपना अपना प्लेस होता है। आप बोलो, हर डिजिट का अपना अपना प्लेस होता है। तो कौन सा प्लेस होता है? वंस, राइट साइड से शुरू करेंगे। सेकंड वाला क्या होता है? टेंस। क्लियर? हम इसका भी पोजीशन लिख देते हैं। वंस, राइट साइड से start, tens. Clear? Ones tens, ones tens. Easy. अब हमें आंसर लिखना है, हम आंसर का भी पोजीशन लिख देते हैं, वंस टेंस। सिंपल। अब देखो बच्चा कैसे करना है। आपका सबसे पहले स्टेप है, आपको वंस टेंस वाली पोजीशन लिखनी है, है ना। राइट साइड से स्टार्ट करके वंस, सेकंड वाला डिजिट टेंस। सिंपल।
फिर आपको क्या करना है? जो वंस वाला पोजीशन है मीन्स टू यहाँ पे वंस वाला पोजीशन कौन है? सिक्स तो टू और सिक्स को आपको ऐड करना है। सिंपल कैसे करेंगे? चलो सिक्स को हम लोग माइंड में रख लेते हैं, है ना? उसके बाद टू फिंगर ऊपर कर लेते हैं, है ना? सिक्स क्या है हमारे माइंड में है और टू हमारे फिंगर्स में है। तो सिक्स के बाद क्या आता है? काउंटिंग पढ़ो। सेवन एट सिंपल तो वंस वाले की जो डिजिट हमने ऐड करी है ना this is addition sign तो हमको ये वंस में ही लिखना है। अगर आपने वंस का ऐड करके टेंस में लिख दिया तो मैम तो ज़ीरो दे देंगे आपको, ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। क्लियर तो वंस का आपको वंस में लिखना है, इसीलिए तो मैम ने आंसर में भी प्लेस लिखवाया है ना? सिक्स हमारे माइंड में, टू हमारे फिंगर्स में है तो सिक्स के बाद क्या आने वाला है? सेवन एट तो आप एट लिख दो। चलो अब हम टेंस वाली पोजीशन का प्लस करें, ऐड करें। यहाँ पर है वन, यहाँ पर भी है वन। वन हमारे माइंड में, सेकंड वाला वन हमारे फिंगर में है। तो वन के बाद क्या आता है? टू। सिंपल हो जाएगा। ट्राई करें। चलिए सबसे पहले फ़र्स्ट पोजीशन, फ़र्स्ट क्या है? Ones tens, ones tens, answer में भी वंस टेंस। चलो सबसे पहले हमें वंस वंस वाला ऐड करना है। ज़ीरो माइंड में, फाइव फिंगर्स में। One two three four five, five fingers में। तो ज़ीरो हमारे माइंड में है, ज़ीरो तो कुछ नहीं होता, और फाइव हमारी फिंगर्स में, that mean five का फाइव आ जाएगा। और पर लेकिन किसके प्लेस में आएगा? तो फाइव के फाइव हमको वंस प्लेस पे लिखना है। क्लियर? क्योंकि वंस वंस ऐड करके कहाँ आएगा? वंस की ही प्लेस पे आएगा। ओके बच्चा, चलो अब हम टी वाला जो होता है ना टेंस, टी वाला जो है टेंस, उसको ऐड करते हैं। थ्री माइंड में रख लो, टू फिंगर्स में रख लो। सिंपल, थ्री मैम ने माइंड में रख लिया है और टू फिंगर्स में रख लिया है। तो थ्री के बाद क्या आता है? थ्री के बाद क्या आता है? बोलो फोर फाइव। तो चलो फाइव लिख दो। सिंपल है, है ना? आपने अगर एक बार फिंगर्स पे सीख लिया ना तो आपको ये सम्स बहुत इजी लगेंगे। इवन अगर इससे भी बड़े बड़े आएँगे ना तो आप इजीली कर सकते हो। बट कैसे सीखना है? फिंगर्स पे सर्कल बना के सीखोगे तो ये थोड़ा सा ना अभी फिर आपको छोटे बच्चों की तरह आएगा, क्योंकि आप धीरे धीरे सम्स बड़े होने वाले हैं, है ना? तो आप फिंगर्स पे करना सीख लो। ओके बच्चा, चलो तो यहाँ पे वंस, यहाँ टेंस, वंस टेंस। तो ये कौन सा साइन है? एडिशन का, ऐड करने वाला है, है ना? तो चलो वंस वाली डिजिट को ऐड करते हैं। यहाँ पे फोर, फोर माइंड में रख लो, टू फिंगर्स में। अब जब मैम ने टू फिंगर्स में रख लिया तो फोर के बाद क्या आता है? फाइव सिक्स। तो चलो सिक्स लिख दो।
वंस टेंस वंस की जो मैम ने ऐड किया वंस में ही लिखा है ओके अब टेंस की मैम ऐड करके कहाँ लिखेंगी? टेंस में। सिक्स और फोर को सिक्स और थ्री को ऐड करना है। सिक्स माइंड में रख लो और थ्री फिंगर्स तो चलो सिक्स मैम के माइंड में है और थ्री मैम के फिंगर्स पे है। तो सिक्स के बाद क्या आता है? काउंट कर लो। सेवन एट नाइन हो जाएगा? धीरे धीरे आप ट्राई करोगे ना, आपको और अच्छे से आ जाएगा, ठीक है? बट लेकिन ट्राई तो आपको करना पड़ेगा, है ना? रेगुलर प्रैक्टिस से आप लोग ज़रूर इंप्रूव करोगे। Right place ones tens ones tens ones और वंस को मैम ऐड करने वाले हैं, है ना? तो चलो कैसे ऐड करेंगे? Ones ones eight eight mind में रखो, पर लेकिन ज़ीरो फिंगर में तो कुछ भी नहीं है, फिंगर तो ज़ीरो है तो मतलब कुछ भी नहीं है। तो एट हमारे माइंड में है तो एट का एट आ जाएगा, क्योंकि फिंगर्स पे तो कुछ भी नहीं है, ऐड तो करना ही नहीं पड़ेगा, है ना? तो चलो सेवन माइंड में रख लो और टू फिंगर्स पे रख लो। तो लो सेवन मैम ने माइंड में रख लिया, है ना? टू मैम ने फिंगर्स पे रख लिया। तो आप सोचो सेवन के बाद क्या आता है? आगे वाली काउंटिंग बोलो। एट नाइन सेवन के बाद क्या आता है? टू आपने फिंगर पे किया है ना? सेवन के बाद eight nine answer is nine चलिए, दोबारा पोजीशन लिखो। One tens one tens answer में भी वन टेंस चलो, सबसे पहले वंस में क्या है? देखो वंस की डिजिट देखो ओ ओ वाली डिजिट वंस वाली वन है सिंपल है ना? तो वन तो हमने माइंड में रख लिया। फिंगर में तो कुछ भी नहीं है। फिंगर में तो मैम के कुछ भी नहीं है। तो वन मैम के माइंड में है तो वन का वन आ जाएगा, क्योंकि फिंगर्स में तो कुछ भी नहीं है तो वन का वन। चलो, अब टेंस की प्लेस पे ऐड करते हैं, यहाँ टू, यहाँ भी टू। टू मैम के माइंड में है और टू मैम की फिंगर्स पे है तो टू के बाद क्या आता है? थ्री, फोर। तो क्या आ जाएगा? फोर। ओके बच्चा, रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे, it will be very easy for you. पर आपको फोर ऐसे बनाना है, ओके? चलिए, ones tens ones tens ones tens. चलो वंस वाला ऐड करो। फाइव और थ्री, फाइव मैम के माइंड में और थ्री मैम की फिंगर्स पे है। तो फाइव के बाद क्या आएगा? जो मैम के माइंड में है उसके बाद क्या आएगा? फाइव के बाद, चलो थ्री काउंट कर लो, फाइव के बाद काउंटिंग सिक्स सेवन एट। चलो अब टेंस की बारी आ जाएगी, टू और वन। टू मैम के माइंड में है, वन मैम की फिंगर में है, तो टू के बाद क्या आएगा? थ्री। ओके बच्चा, so this is horizontal addition, है ना? तो हम अगर इसको रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे तो it will be very easy for you. Okay बच्चा, बट कोशिश करना इसको आप फिंगर्स पे ट्राई करना। ओके, टेक केयर। हम रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे तो ये हमें जरूर आ जाएगा। Take care.